दोस्तों गरम पानी पीने से इंसान की अंग नली कैसे पिकलने लगते हैं और क्यों गरम पानी पीने से बाल जड़ने लगते हैं आए इस वीडियो में जानते हैं क्योंकि गरम पानी के जितने फायदे हैं उसके उतने नुकसान भी है क्योंकि गरम पानी पीने की वजह से कई कि बार हमें फायदे होने के जगह उसके नुकसान झेलने पड़ जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बस आपसे रिक्विस्ट है कि आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे हैं। पानी तो पीना ही चाहिए। हालांकि गर्मियों में तो जब हमें प्यास लगती हैं तो पाने की जरूरत काफी हद तक पूरी हो जाती है। लेकिन जब बात सर्दियो की आदी है तो ऐसे में बहुत से लोग गलतिया कर बैठते हैं। और जितना पानी वो गर्मियों में पिया करते थे उसका आधा भी सर्दियों में नहीं पीते। जिसके वज़े से उनकी बॉडी में रूखा बना जाता है। और जगह जगह खुजली की शिकायत होने लगती है। लेकिन बहुत से लोगों के मन में यह घलत वहमी होती है कि अगर वो बहुत ज्यादा पानी पियेंगे तो इससे उन्हें कोई नुकसा नहीं होगा। भलकि इससे उन्हें फाइदा ही होगा। लेकिन यह बात पूरी तरह से सज नहीं है क्योंकि यह बात आप भी जानते हैं कि किसी चीज को अगर लिमिट से ज्यादा किया जाता है तो उसके खतरनाक दुश प्रभाव हमें जेलने पड़ जाते हैं। फिर बात चाहे खाने प पानी पीते हैं तो इससे हमारी बॉडी के टेंपरिचर में काफी उतार चड़ा होता है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि अगर आप लगातार गरम पानी पीते रहेंगे तो इससे आपकी किड्नी को फंक्शन करने में भी काफी ज्यादा परेशानी होगी। शायद आप ये बात तो जानते ही हो कि अगर आप एक healthy life जीना चाहते हैं तो उसमें kidney का पूरी तरह fit होना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि kidney ही हमारी body का वो part है जो हमारी body से सारी गंदगी बहार निकाल दी है ऐसे में अगर आप गरम पानी पीते हैं तो इससे kidney की ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है और कई research में तो doctor भी इस बात को मान चुके हैं कि ज्यादा गरम पानी पीने से kidney को काफे नुकसान झीलना पड़ सकता है इसलिए अगर आप गरम पानी पीते हैं तो यह कोशिश करें कि पानी का temperature बहुत ज्यादा high न हो आप चाहे तो गुनगुने पानी का इस्तिमाल कर सकते हैं और उसको भी आपको limit में इस्तिमाल करना है यानि जब आपको प्यास लगे तो उस दोरान आप गुनगुने पानी का इस्तिमाल कर सकते हैं सिर्फ यही नहीं अगर आप काफी लंबे समय से गरम पानी पीते आ रहे हैं तो इससे आपके पेट में अलसर जैसे बिमारी का सामना भी करना पड़ सकता है क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो छोटे-छोटे सेल्स होते हैं वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं और जब आप लगातार गरम पानी पीते रहेंगे तो इससे आपके पेट के अंदर छाले पढ़ने लगेंगे जिसके बचह से बहुत से लोगों को जलन महसूस होती उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उनके पेट में आग लग रही हो हालां कि इसके पीछे और भी कई रीजन हो सकते हैं लेकिन गरम पानी पीना भी इसका एक बहुत बड़ा कारण बन सकता है इसलिए हमेशा कोशिश करें कि पानी हमेशा गुंगुना या बहुत कम टेंपरेशर वाला हो इससे आप काफी हद तक ये समझबा रहे होंगे कि जब आप गरम पानी पी नहीं सकते तो ऐसे में आपके लिए गरम पानी से नहाना कितना ज्यादा खतरनाक हो सकता है क्योंकि सर्दियों में लोग अक्सर ये खलती करते हैं कि बहुत ज्यादा पानी को गर्म कर लेते हैं और उसके बाद उस पानी से नाते हैं इसके अलवा एक बहुत practical सी बात है कि जब हम गरम पानी से नहा कर बाहर निकलते हैं और बाहर का temperature बहुत कम है तो ऐसे में हमें ठंड भी लगने लगती है क्योंकि अभी तक हम गरम पानी से नहा रहे थे और जैसे ही हम नहाना बंद कर देते हैं हमें दोबारा ठंड लगने लगती है और जब आपकी body अचानक से इतने ज्यादा temperature का उता चड़ाव देखती है तो वो काफी ज्यादा imbalance हो जाती है जिसकी वजह से आपको कई तरह की परेश्यानियों का सामना करना पड़ता है इसके लवा अगर आप सुभह उठते ही गरम पानी पीते हैं तो आपने ये रूटिस किया होगा कि जब हम सुभह उठकर गरम पानी पीते हैं तो हमारा पेट काफी भरा भरा लगने लगता है जिसकी वजह से हम अच्छे से fresh भी हो पाते हैं लेकिन इसी तरह सोच कर देखे कि अगर आप पूरा दिन गरम पानी पीते हैं तो ऐसे में आपको भूक न लगने की परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है क्योंकि गरम पानी पीने की वज़े से पेट काफी भरा भरा लगने लगता है और इस वज़े से हमें भूक भी कम लगती है हालां कि research में ये भी सामनाया है कि जो लोग रात के वक्त भी गरम पानी पीते हैं अक्सर उन्हें नींद ना आने की परेशानी का सामना भी करना पड़ता है और ये बात तो आप भी जानते होंगे कि एक इंसान के शरीर के लिए नींद कितनी ज्यादा जरूरी है क्योंकि अगर आप ठीक से सोएंगे नहीं तो आपका दिमाग कभी रिलेक्स नहीं हो पाएगा और उसे अगले दिन की एनरजी नहीं मिलेगी जिसके वज़े से आप गलत फैसली ले सकते हैं आपकी जिन्दगी डिप्रेशन में आ सकती हैं हो सकता है आपका स्वभाव भी थोड़ा चिड़ चिड़ा हो जाए क्योंकि जब हमारी नींद पूरी नहीं होती तो हमें कुछ भी अच्छा नहीं लगता इसलिए इस बात का खास ध्यान रखें कि रात के वक्त तो कम से कम गरम पानी बिलकुल ना पीएं हालांकि अगर आप गरम पानी भी पी रहे हैं तो इसके दुश प्रभाव आपको एक दम से देखने को नहीं मिलेंगे हाँ अगर आप लगातार काफी समय से गरम पानी पीते आ रहे हैं तो इससे जरूर आपको कोई नुकसान हो सकता है और अगर आपको किसी भी चीज को लेकर confusion है तो आप अपने डाक्टर से मिल सकते हैं उनसे इस बारे में थोड़ा और डीटेल में जान सकते हैं ताकि आप एक अच्छी लाइफ स्टाइल फॉलो कर सके और गरम पाने कितना और क्यों पीना है ये अच्छे से जान सके बाकी वीडियो में हमने आपको काफी डीटेल में समझा दिया उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी फिलाल वीडियो में सिर्फ इतना ही जाने से पहले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरू शेयर करें ताकि ये जानकारी उन तक भी पहुंच सके और अगर आप हमारी वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो प्लीज फेस्बुक को जरू फॉलो करें धन्यवाद